नमस्कार, InduIdealTadkaRecipes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पिछले ब्लॉग में आप लोग देखे थे मैं हैदराबाद एयरपोर्ट पे पहुंच गई थी और उतर गई थी, तो बस यही यहाँ पे उतर रही हूँ। ये थोड़ा सा मैं शुरू में यहाँ पे दिखा दे रही हूँ, आगे का जर्नी मैं यहाँ से शेयर कर रही हूँ। ये देखिए हम लोग उतर गए हैं यहाँ पे एयरपोर्ट पे हैदराबाद, और थोड़ा सा एयरपोर्ट में अंदर घुमाऊंगी यहाँ का हैदराबाद का। ये भी बहुत बड़ा एयरपोर्ट है हैदराबाद का, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था, थोड़ा ही टाइम था, क्योंकि कनेक्टिंग फ़्लाइट यहाँ से आगे के लिए है, यहाँ से दूसरी फ़्लाइट लेने वाले हैं हम, तो अंदर अंदर ही चेंजिंग होगा। ये तो मैं अभी पहले यहाँ से उतर के इसमें बैठ गई और उसके बाद अंदर जा कर के चेंज करेंगे और फिर से चेक इन वगैरह होगा। तो यहाँ पहले यहाँ घूम लीजिए, ये देखिए बाहर का थोड़ा सा दिखा दे रही हूँ। यहाँ बस में बैठ गए हैं, उसके बाद यहाँ से निकलने, तो ये बाहर का व्यू यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत बड़ा सा है और बहुत ही बढ़िया है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये भी और बहुत अच्छा है। तो अंदर थोड़ा सा मार्केट वगैरह भी खूब सारा है लगा हुआ अंदर, और डिस्काउंट वगैरह भी रहता है, बहुत बढ़िया बढ़िया सामान सब भी है। तो वो सब मैं भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे घुमाऊंगी आप सबको। तो बस यहाँ पे पहुँच ही गए हैं और अंदर चलते हैं एयरपोर्ट के। तो अंदर जा कर के सामान वगैरह का चेकिंग वगैरह, कौन से फ़्लाइट में क्या है वो सब वहाँ चेक इन होगा, सामान वगैरह चेक इन होगा। तो सामान का तो चेकिंग नहीं होना चाहिए था, लेकिन फिर से यहाँ पे चेक इन वगैरह हो रहा है। वहाँ पे पूछने से वो बताए कि ऐसे ऐसे इधर जाना है, ये करना है, वो करना है। तो लोग जैसे गाइड किए उस हिसाब से हम लोग किए थे। थोड़ा सा ज़्यादा ही परेशानी हुआ, मतलब दिक्कत हुआ, टाइम लगा बहुत ज़्यादा, इसलिए क्योंकि कनेक्टिंग फ़्लाइट में क्या रहता है ना, एक आध घंटे का ही टाइम होता है, तो उसमें जो है छूटने लगता है, फ़्लाइट का टाइम हो जाता है ना, लगता है कि छूट जाए ना कहीं, पता नहीं चलता है। तो इस वजह से, तो इसलिए जल्दी जल्दी हम लोग भाग रहे थे यहाँ पे। और थोड़ा थोड़ा वीडियो यहाँ देख सकते हैं कि बना रहे हैं और साइड में दिखा रहे हैं आपको। तो एयरपोर्ट बहुत बड़ा है यहाँ पे, अंदर भी बहुत ही बढ़िया था, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये हैदराबाद का, तो बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ एक्सीलेटर वाला सीढ़ी से ऊपर ये देखिए ऐसे वाला सीढ़ी है ये प्लेन, जिसमें सामान भी साथ में रख के ऊपर आराम से हो जाता है। सीढ़ी वाला में थोड़ा दिक्कत होता है, इसमें बैग वगैरह भी रख के आप तो जा सकते हैं, बढ़िया था ये। और यहाँ आ गए हम लोग अंदर, और यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट वगैरह लगा हुआ है, वो देखना था मुझे क्योंकि बहुत ही बढ़िया था। यहाँ पे डिस्काउंट वगैरह में भी लगा हुआ था, कुछ खरीदारी भी करनी थी, जाने के टाइम नहीं हो पाया था। bangalore में, bangalore में भी था इसी तरह मार्केट वगैरह बढ़िया, तो वहाँ नहीं हो पाया था, तो मैं सोची इधर आके लेंगे, लेकिन यहाँ भी जो है ना टाइम ही नहीं मिल पाया, बहुत ज़्यादा मतलब भाग दौड़ हो गया जल्दी जल्दी इस वजह से। तो अभी यहाँ पे मैं दिखाऊंगी कि क्या क्या था उधर, नज़दीक से थोड़ा सा वीडियो मैं बना ली थी, वो जब तक सामान वगैरह का चेक इन वगैरह वो सब करवा रहे थे तब तक। तो यहाँ पहले आ जाते हैं अंदर, ये भी एक और सीढ़ी से जाना था इधर, तो वहाँ मैं आ गई हूँ थोड़ा सा ये वीडियो बनाते हुए। तो थोड़ा स्पीड में ही है, तो आप लोग देख लीजिए, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मैं कहाँ पहुँच रही हूँ, यहाँ से हैदराबाद से मैं कहाँ के लिए फ़्लाइट ली हूँ वो आगे आपको दिखते जाएगा। तो मैं यहाँ से अभी फ़्लाइट लेकर के जाने वाली हूँ बेलगांव। तो बेलगांव एयरपोर्ट भी आप सबको दिखाऊंगी। ये देखिए मार्केट यहाँ पे कितना सुंदर दिख रहा है ना, नज़दीक से भी दिखाते हैं सामान थोड़ा चल के आपको कि क्या है। ये देखिए डिस्काउंट वगैरह में लगा हुआ है ना काफ़ी कुछ। तो मैं इधर वॉशरूम वगैरह भी गई थी, तो जाते जाते थोड़ा थोड़ा वीडियो यहाँ पे बनाते गई थी, तो वो आप सबको यहाँ पे शेयर कर दी हूँ। ये देखिए देख सकते हैं है ना, ये बहुत बढ़िया मार्केट। तो वही डिस्काउंट में थोड़ा आगे पहले दिखा और आगे चल के भी है। तो यही है ये मार्केट जैसा बना हुआ, जिसमें बढ़िया है सब सामान वगैरह। और अंदर जा कर के फिर थोड़ा सा फ्रेश वगैरह हो लेंगे और उसके बाद बस अगली फ़्लाइट के लिए टाइम हो जाएगा। और फिर रास्ते में दिखाएंगे आपको व्यू वगैरह और घर पहुंच के भी दिखाएंगे। तो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ, आगे और भी अच्छा धमाकेदार ब्लॉग लेकर के मैं आने वाली हूँ, बहुत बढ़िया आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो बने रहिएगा। और यहाँ देखिए ये सब डिस्काउंट में ये ज्वेलरी वगैरह बहुत ही सुंदर सुंदर था, अच्छा कलेक्शन था, बहुत ज़्यादा कॉस्टली में भी कहिएगा सो नहीं था, डिस्काउंट था ना इसलिए बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं था। जिस हिसाब से ज्वेलरी वगैरह था, सब क्वालिटी वगैरह बहुत बढ़िया था, बहुत अच्छा अच्छा था सब, तो बढ़िया था। मैं बस देख ही पाई, ज़्यादा ले नहीं पाई। फिर कभी जाऊंगी तो ज़रूर ले लूँगी। आप लोग में से कोई जा जाएंगे इधर तो ज़रूर ख़रीदेगा, बहुत ही बढ़िया था ये सब कलेक्शन वगैरह। ये देख सकते हैं, मैं थोड़ा थोड़ा ले ली, मतलब यहाँ पे वीडियो ले ली थोड़ा थोड़ा, एक दो का पूछी दाम वगैरह, और इतनी जल्दी में थे तो फिर निकलते ही चले आए, ले नहीं पाए। <clears throat> यहाँ देखिए ये, ये देख सकते हैं इधर तो बस यहाँ बाहर हम निकल ही गए हैं, बाहर निकलने का है यहाँ पे, यहाँ लास्ट हो गया ये। और उसके बाद इधर से बाहर निकल करके बस सब सामान हो गया। जो साथ में सामान लेके उतरे थे ना वही थोड़ा चेकिंग था, बाकी सामान तो वो अंदर अंदर ही चेंज कर लिए थे, वो सामान नहीं मिला था, वो अंदर अंदर ही चेंज हो गया था। और यहाँ वॉशरूम वगैरह में थोड़ा सा फ्रेश वगैरह हो लिए, यहाँ देख सकते हैं ये है वॉशरूम। और उसके बाद आकर के बस बैठ गए हैं निकलने के लिए ही, पाँच दस मिनट ही बचा था, ज़्यादा टाइम नहीं था। अब ये हस्बैंड थोड़ा सा जा कर के वो भी हो आएंगे फ्रेश, क्योंकि यहाँ अच्छी गर्मी होने लगी है। तो अब ये स्वेटर वगैरह भी थोड़ा उतार के रख लेंगे, क्योंकि उधर तो ठंडी हो रही थी नॉर्थ में, और इधर ये सब साउथ में पड़ता है, तो इधर थोड़ा गर्मी जैसा मौसम था, ठंडा होता ही नहीं है इधर तो। तो बस यहाँ देखिए हम लोग बैठ गए हैं फिर से बस में, अब दोबारा दूसरी फ़्लाइट के लिए। तो यहाँ दिखाएंगे आपको, बस से उतर करके दूसरी फ़्लाइट लेते हैं। तो ये बाहर का सीन थोड़ा सा मैं बना रही थी, तो ये व्यू आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। यही है, यहाँ से फ़्लाइट ये ले लेंगे। उसके बाद ये देख सकते हैं ये फ़्लाइट है, इंडिगो है यहाँ से। और ये छोटा वाला है उससे, इसका पंखी थोड़ा अलग है, मैं दिखाऊंगी कैसा पंखी है, तो आप लोग भी देखिएगा। ये देखिए ये है, बाहर से दिख रहा है ना, बहुत ही बढ़िया। और ये ऐसे तो अंदर से लग रहा था छोटा है, लेकिन बाहर से बहुत बड़ा दिख रहा है ना। अंदर जाने के बाद मैं दिखाऊंगी। इसका चेयर वगैरह भी था ना जो बैठने का, उतना कंफर्टेबल नहीं था जितना उसमें था पहले जो मैं आई थी, तो ये उतना आरामदायक नहीं लग रहा था मुझे। ये ज़्यादा टाइम का नहीं था मेरा फ़्लाइट का, यहाँ से एक, एक से डेढ़ घंटे का ही है यहाँ पर। उधर से तो अढ़ाई घंटे तक लग गया था और ये एक डेढ़ घंटे का है, तो हो गया था फटाक से। हम लोग यहाँ देखिए अंदर आ गए हैं। अब ये देख सकते हैं फ़्लाइट में इधर अंदर बैठ गए। यहाँ थोड़ा सा ये जो है ना एसी को थोड़ा सा घुमा दे रहे हैं दूसरे साइड। एसी दूसरे साइड घुमा देने से क्या होता है ना, ज़्यादा ठंडक नहीं लगता है वहाँ पे। तो थोड़ा सर्दी जुकाम भी हो रखा था, फीवर जैसा भी ये सब, तो इसी वजह से ये एसी दूसरे साइड घुमा करके अपना रखे थे जो ठंडा नहीं लगे। और यहाँ बाहर का दिख रहा होगा, बाहर ज़्यादा ही धूप हो रखा है जिसके कारण जो है ना अच्छा साफ़ नहीं आया था फ़ोटो वगैरह वीडियो वगैरह। मैं अंदर का थोड़ा सा बना ली यहाँ पे। बस अब अनाउंस होने लगा है, तो अब देख सकते हैं ये टेकअप कर रहा है फ़्लाइट। यहाँ देखिए ये पंखी गोल वाला कैसे है। ये हम लोग बचपन में घिरनी बनाते थे इस तरह से, जो मकई का होता था ना, मकई का पेड़ पौधा जो बोलते हैं ना, उस पौधा को ऐसे काट लेते थे, गुल्ली बनाते थे और उसमें तार का पत्ती का इसी तरह से बनाते थे, सेम इसी तरह का पंखी। और उसको लेके हम लोग दौड़ते थे। दौड़ते समय क्या होता था ना, वो खूब अच्छा घूमता था, घिरनी के जैसे नाचता था। तो वही घिरनी के जैसे ये लग रहा है देख करके, बिल्कुल इसी तरह हम लोग बनाते थे बचपन में। तो वही है ये देखिए, वही मैं थोड़ा सा यहाँ पे सीन दिखा दी हूँ आपको। बस यहाँ से अब निकले हैं, थोड़ी देर के लिए सो गए थे क्योंकि खाना पीना तो उधर ही हो गया था, लंच वगैरह। और बस ये शाम हो गया है, हम लोग यहाँ पहुँच ही गए हैं। सुबह सुबह वहाँ से चले थे, शाम तक मैं अपने घर यहाँ पे जहाँ रहती हूँ बेलगांव में, वहाँ मैं पहुँच गई। तो ये बेलगांव का एयरपोर्ट अब लैंड होते हुए यहाँ पे थोड़ा सा दिख रहा होगा। ये शुरू में पहले दिखा था, ये लैंडिंग का यहाँ पे मैं थोड़ा सा बना ली हूँ, ये देख सकते हैं। ये बेलगांव का सीन आपको दिख रहा होगा। तो बस यहाँ पर अब लैंड कर जाएंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे उतर के। मैं अपने घर तक जहाँ रहती हूँ वहाँ चलूँगी, वो भी देखिएगा, बने रहिएगा वीडियो में। यहाँ देखिए कितना अच्छा चमक रहा है ना, छोटा छोटा वाइट वाइट कलर का ये घर दिख रहा है। तो ये सब सीन जो है ना bangalore से बहुत ही बढ़िया आया था। bangalore वाला एक मैं बनाई थी पहले ब्लॉग, उसमें बहुत ही खूबसूरत सीन आया था। और बस यहाँ देखिए मैं उतर गई। तो पिछले ब्लॉग में वो सब देखिएगा आप लोग, मैं जाने के टाइम का ब्लॉग जो डाली हूँ उसमें दिख रहा है बहुत ही खूबसूरत से। और यहाँ देखिए ये फ़्लाइट से मैं हम लोग जो है यहाँ नीचे उतर गए हैं। और ये है बेलगांव का एयरपोर्ट। तो ये देख लीजिए, ये बहुत बड़ा नहीं है, छोटा ही है बेलगांव का एयरपोर्ट, लेकिन अच्छा है, हर जगह के लिए फ़्लाइट यहाँ से मिल जाती है। और हर जगह के लिए नहीं, मतलब कनेक्टिंग फ़्लाइट यहाँ यहाँ तक आती ज़रूर है फ़्लाइट। तो ये अच्छा है कि फ़्लाइट है कम से कम जाने के लिए। तो ये देख सकते हैं यहाँ से जो है ना bangalore या ये हैदराबाद, ये सब और भी कई जगह है जहाँ जाती है, तो वहाँ से फिर चेंज करके आप कहीं और जा सकते हैं। तो ये देखिए सीन, कितनी सारी हरियाली और दिख रहा है ना सुंदर। तो बस यही हरा भरा बेलगांव नाम है, उसी तरह से गांव टाइप ही है। हम लोग जहाँ पे रहते हैं ना, एक गांव की तरह ही है और बहुत ही हरियाली है, खूब सारा हरियाली। आप लोग पहले भी कई सारा वीडियो में देखे होंगे। तो बस यहाँ सामान आ गया है, ये देख सकते हैं। और हम लोग अब बाहर निकल लेंगे। बाहर जो है निकलने के बाद हम लोगों का घर बिल्कुल पास में है, एयरपोर्ट से ज़्यादा दूरी नहीं है, नज़दीक में ही रहते हैं हम लोग। तो बस यहाँ से लेंगे, ये मिल गया था टैक्सी, टैक्सी वाले को बोल रखे थे तो वही आ गया था, तो उसी में बस हम लोग आ जाएंगे घर। तो यहाँ देखिएगा बाहर हम लोग निकल रहे हैं, ये देखिए है ना बहुत सारा हरियाली। और ऊपर मैं दिखाऊंगी यहाँ पे ये कौन सा जगह है, ये देखिए बेलगावी बेलगावी हवाई अड्डा है ना लिखा हुआ, तो इसी को बेलगांव भी बोलते हैं, बेलागवी भी बोलते हैं, यही सब है। और पहले जो है ना ये कर्नाटक का राजधानी पहला यही था और बाद में bangalore बन गया है। तो बहुत बढ़िया है, यहाँ पे संसद भवन और ये सब भी है। मैं पहले किसी वीडियो में शेयर की थी आपको, तो दिखाई भी थी, तो आप लोग देखे होंगे पिछले पिछला वीडियो मेरा, तो उसमें आपको पता चला होगा। और यहाँ देखिए ये टैक्सी आने वाला है और सब लोग भी इंतज़ार कर रहे हैं टैक्सी वगैरह का। और ये देखिए ये है मेरा सामान, और ये टैक्सी वाला बोल रहा है कि किधर है, ढूंढ रहा है, वो फ़ोन किया है लेकिन वो पता नहीं चल पा रहा था, तो बस अब आ गया है। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं छोटा छोटा करके सामान हो ही गया था, घर से आइए तो थोड़ा थोड़ा सामान हो जाता है। तो बस ये दो पीछे रखा हुआ था, दो साथ में रख के लाए थे, और एक में थोड़ा सा बस इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो जाता है जो अलग से ही एक थैला हो जाता है चेकिंग कराने के लिए, तो हम हम लोग अलग से ही रख लिए थे, उसको चेक कराइए उसी में सब रख लीजिए। कई सारा हो जाता है इलेक्ट्रॉनिक वाला भी, कई सारा मोबाइल और क्या क्या होता है ना, टॉर्च और ये वो, तो बस सब रखे हुए थे एक साथ। यहाँ बैठ गए टैक्सी में। और ये बाहर देख लीजिए, यहाँ पे दिखाऊंगी, यहाँ पे जो है ना पुलिस का भी अच्छा व्यवस्था रहता है कर्नाटक का, ये चीज़ मैं देखी हूँ, हर जगह जगह पे पुलिस का रहता है, सब रूल रेगुलेशन बहुत बढ़िया है, ये सब चीज़ बढ़िया है यहाँ पे। तो यहाँ देखिए हरियाली दिख रहा है ना गांव की तरह बिल्कुल। यहाँ देखिए ये लोग पुलिस सब जो है यहाँ पे खड़े हैं ना, हाँ ये हर जगह पे आपको दिखेगा, चौराहे चौराहे पे रहता है इन लोगों का पूरा व्यवस्था बढ़िया, कुछ भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो बस यहाँ पे हम लोग निकल गए और अभी पहुँच जाएंगे घर। तो घर पहुँच करके उतरने के टाइम का वीडियो इतना नहीं बन पाया, ये है।
देख सकते हैं बैग वगैरह मैं उतार ली, यहाँ पे रख दी। और उसके बाद बच्चे लोग जो है खाना वगैरह तैयार करके रखे थे। तो ये देखिए क्या है खाना, कितना सारा वैरायटी, सिंपल सादा, बहुत ही बढ़िया बढ़िया दाल टेस्टी वाला। और ये लौकी का सब्जी पापा को बहुत पसंद है तो बना रखी थी। और ये बोरो फली जो होता है उसका, और ये अरबी का मसालेदार जो मुझे बहुत पसंद है, और ये पापा की पसंद की धनिया की चटनी और रोटी और चावल भी था। तो मैं चावल नहीं ली थी, पापा लिए चावल। और हम लोग अच्छे से आराम से नहा धो करके गर्म पानी से खाना वगैरह खाए और आराम किए। तो बस यहीं तक था jurney vlog. अगले ब्लॉग में फिर मिलेंगे अच्छा वीडियो के साथ। आप सब बने रहिएगा। Thanks for watching.